हेलो प्रेंट्स हमारे चैनल में आप सपी का बहुत-बहुत स्वागत है आज की वीडियो में हम आपको कुर्ती में रेडिमेंट गला सैट करना पताएंगे तो जिसके लिए देखिए हमने ये गला लिया है और इसी गले से हम अपने इसमें सैटिंग करके इसको लगाएंगे और ऐसे रखके हमें इसके उपर पहले निसान लगाना है आपका कोई भी गला हो आप इसी तरीके से लगाएंगे इस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ तो देखिए अब हम यहाँ पे निसान लगाएंगे ऐसे ठीक है मैंने निसान लगा लिया अब ऐसे ही मैं इसकी कटिंग कर दूँगी जैसे मैंने निसान लगाया है तो देखिए ये हमारे गले की कटिंग हो चुकी है अब हम क्या करेंगे अपने इसी पैटन को रखेंगे इसके उपर ऐसे ये एकदम फिक्स आना चाहिए इसके साथ में और रखे और पहले हम एक सिलाई लगाएंगे इसके उपर फिर हम बाद में इसके उपर पट्टी लगा देंगे क्योंकि इसके अंदर कपड़ा नहीं है इतना कि हम फोल्ड करके लगा सकें और है भी तो बहुत कम है यानि कि कहीं पे तो ज़्यादा दे रखा है कहीं पे बहुत कम है तो फिर उसको उधरने की चांस रहेंगे तो इसलिए हम अलग से पट्टी लगा देंगे इसके उपर तो देखिए हम पहले इसको ऐसे रख लेंगे मिलाके बिल्कुल और यहां पे सिलाई लगाएंगे अच्छे से बरावर करके गला एकदम फिक्स आना चाहिए आपका और जो यह बलेक कपड़ा कहीं से दिखा हाई इसको भी अंदर की साइड सेट कर दी दिया तो देखिए यहां तक हमने इसको सेट कर दिया है लेकिन पहले आप कटिंग जरूर कर लें क्योंकि कटिंग करने से गला एकदम अच्छे से फिक्स आ जाता है तो देखिए यह हमारा एकदम फिक्स आ गया है अब हम एक सिलाई यहां पे लगाएंगे पहले बीच में हम पिन लगा लेंगे एक दो ताकि यह गला अच्छे से सेट हो जाए हमारा तो देखिए मैंने यह तीन पिन लगा ली है अब हम यहां पे सिलाई लगाएंगे पिन से हमारा यह अच्छे से फिक्स हो जाएगा बिल्कुल जमा रहेगा अंदर वार जोगे मेरा टॉप पार्ट का कपड़ा इसको ऐसे खीच के रखें वरना यह अंदर की साइड फोल्ड हो जाएगा अगर हम इसको खीच के नहीं रखेंगे तो हुआ है हुआ है हुआ है तो देखिए मैंने लगा दिया है अब पिन निकाल देते हैं अब इसके उपर पट्टी लगाएंगे हम अब देखिए हमने एक तिर्ची पट्टी ले ली है गाउन के कपड़े की ही अब इस पट्टी को हम इस तरीके से रखेंगे यहां पर और सिलाई लगा देंगे इसके उपर यह मैं एक फोल्ड में ही रख रही हूं पट्टी को ऐसे गुहमाते हुए आपको उसी सिलाई के ओपर सिलाई लगानी है जो हमने पहले इसको गले को सेट करते टाइम लगाई थी अब देखिए इसमें से हम पाइप इन निकालेंगे तो इसको हम इस तरीके से फोल्ड करते हुए जाएंगे और सिलाई लगाते हुए जाएंगे आप चाहें तो ऐसे भी रख सकती हैं बिना पाइप इन के भी पाइपिन से इसका लूप और भी ज़्यादा अच्छा आएगा तो देखिए हमने इस तरीकी से लगा ली है एक्स्ट्रा कपड़े के उपर उल्टी साइड तुरपाई कर लेंगे सब्णून पेल यहां पर सकती है इस तरिके से रखेंगे लेश को और ऐसे पूरे में यह लगा देंगे इसके उपर ऐसे थोड़ा से चड़ा की लगानी है इसको लगा के पूरे में हम फिक्स कर देंगे तो देखिए मैंने यह पूरे में लेस को लगा दिया है आप देख सकते हैं आप भी इसी तरीके से अपना गला पनाईए और मुझे कमेंट करके बताईए आपको वीडियो कैसी लगी अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद